Hello friends, welcome to RC-INFO। मेरा नाम रीता चौधरी। आशा करती हूँ आप सभी लोग स्वस्थ होंगे, अच्छे होंगे। ऐसे ही अपना अपने परिवार वालों का ध्यान रखें, स्वस्थ रहें, अच्छे रहें, मस्त रहें। ये MCQs की सीरीज़ SGPI exam based है, जो आपका एग्ज़ाम आने वाला है। तो ये अल्टरनेट डे पे या दो दिन छोड़ के ये सीरीज़ आएगी। इसके अलावा जो मैंने पहले जो MCQs की सीरीज़ डाली है उसको भी प्लीज़ देखिए, क्योंकि उसमें से भी काफ़ी क्वेश्चन आंसर फंसेंगे। रिपीटली क्वेश्चन आंसर लाना एक तरीके से बेवकूफ़ी होगी, क्योंकि मैं कुछ तो लेकर आऊँगी लेकिन पूरे क्वेश्चन में आपको फिर से लेकर आऊँ तो टाइम वेस्ट वाला प्रोसीजर होगा, जिसमें न्यू MCQs तो जुड़ ही नहीं पाएंगे। इसलिए थोड़े बहुत जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है वो मैं लेकर आऊँगी। बाकी आप पहले वाले सारे मेरे MCQs की सीरीज़ देखिए, जिससे कि आपको आपके एग्ज़ाम में काफ़ी बेनिफिट मिले। तो देर ना करते हुए ये वीडियो शुरू करते हैं। इसके अलावा टेलीग्राम भी ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पर भी मैं समय समय पे MCQs और जो भी वैकेंसीज आती हैं ऑल ओवर इंडिया वो भी मैं डालती रहती हूँ। तो सबसे फर्स्ट क्वेश्चन है, what is the gold standard method for GFR estimation. तो जो GFR का जो गोल्ड स्टैंडर्ड मेथड है वो क्या है? तो देखिए इसका जो गोल्ड स्टैंडर्ड मेथड है वो है इन्यूलिन क्लियरेंस। ठीक है, इन्यूलिन एक तरीके से एक कॉम्प्लेक्स शुगर होता है। ठीक है, तो इसको इन्यूलिन क्लियरेंस को GFR के GFR estimation के लिए यूज़ किया जाता है। और ये मेथड कौन सा है? गोल्ड स्टैंडर्ड मेथड। ठीक है, तो इसका आंसर जो होगा वो क्या होगा? बी। नेक्स्ट है, what is the human physiology. तो देखिए फिजियोलॉजी का मतलब होता है कार्यात्मक। ठीक है, तो जब हमारी स्टडी हो, हमारी मीन्स की किसी भी बॉडी पार्ट्स की स्टडी हो, जो वो काम कर रहा है, या इंटरनल पार्ट हो चाहे वो एक्सटर्नल पार्ट हो, तो वो किस में आते हैं? फिजियोलॉजी में। तो इसकी मैं बात करूँ तो पहला जो क्वेश्चन, पहला जो आंसर है वो कह रहा है human physiology is the study of how parts of the body and the whole body function. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट बोल रहा है human physiology is the study of function of external body part. ठीक है, तो इसमें दोनों ही जो है एक तरीके से सही होंगे, क्योंकि human physiology is the study of how parts of the body and the whole body part, कैसे सभी पार्ट जो हैं बॉडी के वो फंक्शन कर रहे हैं या एक्सटर्नल पार्ट जो है वो फंक्शन कर रहे हैं। तो यहाँ पे थोड़ी सी बाई मिस्टेक मुझसे गलती हो गई है, दोनों को एक में ही मुझे ऐड करना था जो मैं नहीं कर पाई हूँ। तो आप इसका ए और बी दोनों ही इस पर टिक लगा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट सी बोल रहा है कि human physiology is the scientific study of mind behaviour. नहीं, ये इस पर नहीं बेस्ड होती है। एंड माइक्रोस्कोपिक ऑर्गेनिज्म की भी स्टडी को हम ह्यूमन फिजियोलॉजी नहीं बोलते। तो इसका जो आंसर है ए और बी दोनों होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है what is the anastomosis in dialysis. देखिए एनास्टोमोसिस होता क्या है, जब कोई भी आर्टरी या वेन आपस में, मानिए ये आर्टरी है और ये वेन है, अगर ये आगे जाके, मानिए ये आर्टरी आगे यहाँ पे गई और ये वेन यहाँ पर जा रही है, ये भी जा रही है और ये भी जा रही है, ये इधर निकल गई, तो ये पॉइंट जहाँ पर कि आर्टरी और वेन आपस में मिले वो क्या कहलाता है, एनास्टोमोसिस कहलाता है। और ये ध्यान रखिएगा, मैनी टाइम्स इससे क्वेश्चन आते हैं और हर एग्जाम में आते हैं, चाहे आप आउट ऑफ इंडिया जाएं चाहे आप इंडिया में हो, इसलिए मैं इसको लेकर आई हूँ, ठीक है। नेक्स्ट है which is the best type of diet for renal kidney patient. ये भी क्वेश्चन बहुत आता है कि किस तरह की डाइट को रीनल किडनी पेशेंट में प्रेफर किया जाता है, तो वो है डैश डाइट, ठीक है। DASH diet, low fat diet को प्रेफर नहीं किया जाएगा, कीटो डाइट को भी इतना प्रेफर नहीं किया जाता, एल्केलाइन डाइट को भी प्रेफर नहीं किया जाता। मैं इसका डिस्क्रिप्शन आगे जब मैं पढ़ाऊँगी तो मैं अलग-अलग दे दूँगी, लेकिन अभी क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा तो मैं ज़्यादा नहीं बता पा रही हूँ आपको। तो आप बस सभी के लिए इतना याद कर लें कि जो किडनी पेशेंट है उनके लिए बेस्ट डाइट है डैश डाइट। और डैश डाइट में क्या होता है, रिच इन फ्रूट्स होते हैं, वेजिटेबल्स होते हैं, low fat dairy pro low fat dairy products होते हैं, होल ग्रेन होता है, फिश रहता है, पोल्ट्री मतलब पोल्ट्री मीन्स कि जैसे कि आ, अंडा रहा या फिर आपके दूध वगैरह, नहीं ये तो डेयरी से रिलेटेड हो गया। पोल्ट्री मीन्स कि आपके अंडा वगैरह जो है, इससे बीन्स रहेंगे, सीड्स रहेंगे एंड नट्स रहते हैं। इट इज़ लो साल्ट हो रहता है इसमें, means low sodium and added sugar and sweets, fats and red meat. मतलब पूरा एक बैलेंस डाइट की तरह से ये डैश डाइट जो है किडनी पेशेंट के लिए बनाई जाती है। तो आप बस इतना याद रखिए कि बेस्ट डाइट है किडनी पेशेंट के लिए DASH diet. Now next question पे आते हैं, what is the human anatomy. मैं इसको क्यों लेकर आ रही हूँ एनाटॉमी और फिजियोलॉजी, क्योंकि ये भी आती है। तो सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि एनाटॉमी क्या है और फिजियोलॉजी क्या है। जब हम किसी भी पर्सन के या किसी भी जीव के, चाहे वो इंसान हो चाहे जानवर हो, उसके अगर काम करने के, चाहे इंटरनल पार्ट्स कैसे काम करते हैं, एक्सटर्नल पार्ट कैसे काम करते हैं, तो ये किस में आता है, फिजियोलॉजी में। एनाटॉमी का मतलब होता है, मानिए कि जो हमारा कंकाल रहता है किसी भी पर्सन का, चाहे वो जानवर का हो चाहे वो इंसान का हो, वो कंकाल के ऊपर, उसकी हड्डियों के ऊपर जो स्टडी करते हैं वो क्या कहलाता है, एनाटॉमी कहलाता है। तो इसका जो आंसर क्या होगा, ह्यूमन एनाटॉमी पहले बोल रहा है फंक्शन ऑफ द नहीं, ये किससे जुड़ जाएगा, फिजियोलॉजी से। इससे एनाटॉमी बैक्टीरिया वायरस नहीं, ये भी नहीं होगा, डिजीज़ का भी नहीं होगा। इसका आंसर क्या होगा, B. Human anatomy is the study of internal and external structure of the human body and its part.
नेक्स्ट क्वेश्चन है, how many bones does human ankles has. कितनी बोन्स जो इंसान है उसके एंकल में प्रेजेंट होती हैं, ठीक है। एंकल तो कितनी बोन प्रेजेंट होती हैं? सेवन। अब इन बोन्स को बोलते क्या है? Ankle is human is also called tarsus. जो ह्यूमन का जो एंकल होता है उसे हम क्या बोलते हैं? टार्सस। इसमें सेवन बोन होती हैं जिनको हम कंपोजिट में, मतलब इन सेवन बोन्स को हम अगर मिला लेते हैं तो इन सेवन बोन को हम नॉर्मल क्या बोलते हैं? टार्सल। अलग अलग नाम नहीं दे रहे हैं, सेवन बोन को कंपोजिट करके मिलाकर हम क्या बोलते हैं? टार्सल, ठीक है। It is arrange in three row, ये तीन रो में अरेंज होती हैं, हैविंग ग्लाइडिंग जॉइंट और ग्लाइडिंग जॉइंट रखती हैं। देखिए ये सेवन सेवन बोन कौन सी है एंकल की? नंबर वन पे हम आ जाते हैं। यहाँ पर अगर आप देख पा रहे हो, इस पर अगर प्रॉपर नहीं दिखाई दे रहा है तो मैं इसे अलग से भी दिखा दूंगी, मतलब ले आऊँगी अलग से, ठीक है। फैलेंजेस रह गया, मेटार्सस हो गया, क्यूबिड हो गया एंड कैल्केन हो गया एंड क्यूनिफॉर्म हो गया, नेबिकुलर हो गया एंड टालरस हो गया। इसमें थोड़ा सा दिखाई नहीं दे रहा है तो मैं आपको टेलीग्राम पे इसको ज़रूर दे दूंगी, ये सेवन बोन जो है एंकल को, क्योंकि मुझे भी प्रॉपर दिखाई नहीं दे रही हैं। तो बस इतना ध्यान रखिएगा कि ह्यूमन एंकल में सेवन बोन होती है और उन्हें कंपोजाइट में टार्सल्स कहते हैं। ये सारी चीज़ें आपको ध्यान रखने की हैं क्योंकि ये एग्जाम में आएंगी ही आएंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, when patient come to hospital with extreme dehydration, poisoning, high level of urea and creatinine indicate. मतलब कोई भी पेशेंट है और वो हॉस्पिटल में आ रहा है जिसका क्या हो रहा है, बहुत ज़्यादा हाई डिहाइड्रेशन हो रखा है, वो मतलब पानी की कमी हो रही है, पॉइजन भी है उसके बॉडी में और पॉइजन मीन्स जहर भी है और हाई लेवल यूरिया बहुत ज़्यादा बढ़ा हुआ है, क्रेटिनिन भी बढ़ा हुआ है, तो ये क्या इंडिकेट करता है? ये लिवर डिजीज़ को नहीं, क्रोनिक रीनल फेलियर को बिल्कुल नहीं, ये क्या इंडिकेट करेगा? एआरएफ को। क्यों? क्योंकि देखिए अगर कोई पेशेंट को अचानक से ऐसा हो जाता है कि उसको एक्सट्रीम, मतलब वो पानी ना पिए, ठीक है, कोई पर्सन पानी ना पिए और एक्सट्रीम डिहाइड्रेशन हो जाए, तो डिहाइड्रेशन की वजह से मैनी टाइम्स किडनी ख़राब हो जाती है और पॉइजन की वजह से भी हो जाता है। तो जो सडनली हो रहा है वो एआरएफ की कंडीशन में है और जो मतलब धीरे धीरे होता है तब वो जब जाएगा तो वो सीआरएफ में है, ठीक है। तो मेनली अभी ये जो सडनली ऐसे होता आता है अचानक से, तो ये क्या है, एक दो दिन में, तो ये कौन सी कंडीशन होती है? एआरएफ की, एक्यूट रीनल फेलियर की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, how does the diet for peritoneal dialysis different from the hemodialysis. देखिए ये क्वेश्चन एक बार नहीं हज़ार बार आता है और पता नहीं कितने कितने उसमें आता है कि पेरिटोनियल Dialysis पेशेंट की जो डाइट होती है वो Hemodylisis से कैसे डिफरेंट होती है। तो आप हमेशा ध्यान रखिए कि जो पेरिटोनियल Dialysis के जो पेशेंट हैं उन्हें ज़्यादा प्रोटीन की नीड होती है बजाय हीमोडायलिसिस के। तो जो इसका आंसर होगा वो होगा the peritoneal dialysis patient require, sorry ये नहीं होगा, बी नहीं होगा, sorry C, the peritoneal dialysis patient require more protein diet than the hemodialysis patient. ये हमेशा ध्यान रखिएगा। और एक और चीज़ ध्यान रखिएगा, पेरिटोनियल डायलिसिस का जो सॉल्यूशन होता है उसे लैक्टेट बफर सॉल्यूशन बोलते हैं, और के जो है पोटेशियम नहीं पाया जाता उसमें, ठीक है। देन है how many bones present in adult human, मतलब एक एडल्ट ह्यूमन है उसमें कितनी बोन्स पाई जाती हैं, तो एक सभी को पता होगा 206 बोन पाई जाती हैं, लेकिन कहाँ कहाँ पाई जाती हैं ये आप ज़रूर कौन कौन से में कितनी कितनी होती हैं ये रट लेना आप लोग, ठीक है, क्योंकि ह्यूमन एनाटॉमी फिजियोलॉजी सभी तरह की चीज़ें उसमें आएंगी। तो वर्टिब्रल कॉलमन की बात करते हैं, मतलब पीछे की तरफ जो हमारी जो वर्टिब्रा रहती है फोल, तो उसकी बात करते हैं तो टोटल मिला के 26 बोन होती हैं। स्कल की बात करते हैं तो 22 बोन होती हैं, ठीक है। हाइब्रिड हायोड बोन की बात करते हैं तो 1 होती है। रिब्स एंड स्टर्नम की बात करते हैं तो 25 रहती हैं। देखिए मैं एनाटॉमी फिजियोलॉजी पे जल्दी ही वीडियो लेकर आने वाली हूँ, तो आप थोड़ा सा वेट करिए, मैं आपको ज़रूर प्रोवाइड कराऊंगी अलग से, तो वहाँ पर मैं अलग अलग बता दूँगी। फिर अपर एक्सट्रीमिटीज़ की बात करते हैं, 64 बोन होती हैं। लोअर एक्सट्रीमिटीज़ की बात करते हैं तो 62 बोन होती है, मतलब अपर हिस्से पे चौंसठ बोन, नीचे हिस्से पे सिक्सटी बासठ बोन। ऑडिटरी ऑसिलस की बात करते हैं तो 6 बोन, मतलब सुनने वाली जो बोन की बात हो रही है, इसमें कितनी बोन होती है, 6। अब now how many anastomosis present in the AVF, कितने एनास्टोमोसिस प्रेजेंट होते हैं आर्टरियो वीनस फिस्टुला में। अब ये बार बार क्यों आ रहा है, क्योंकि भाई एनास्टोमोसिस पे कई बार क्वेश्चन आता है। तो इसका जो आंसर होगा, पहले इस वाले का जो आंसर होगा 206, इसका आंसर होगा 1। क्यों होगा 1, ये देख लेते हैं। देखिए यहाँ पर पूरा का पूरा मैंने ये दिखाया हुआ, मैंने आपको बोला कि जहाँ पर आर्टरी और वेन आपस में जुड़ेंगे वो क्या कहलाता है, एनास्टोमोसिस पॉइंट कहलाता है। जैसे कि अगर आप यहाँ पर देख रहे हो तो यहाँ पर आर्टरी और वेन एक ही जगह जुड़े हैं, जैसे कि रेडियल फिस्टुला है, यहाँ पर एक ही जगह जुड़ रहे हैं एक ही बार, तो इसको क्या बोलेंगे, एवीएफ एनास्टोमोसिस। यहाँ पर भी ब्रेकियल में देखेंगे तो एक ही पॉइंट पे जुड़ रहे हैं, यहाँ पर भी देखेंगे तो एक ही पॉइंट पे, तो इसे हम क्या बोलेंगे, एनास्टोमोसिस। तो टोटल मिला के जो एवीएफ में जो एनास्टोमोसिस है कितने हैं, एक है। लेकिन अगर हम ग्राफ्ट की बात करते हैं, ठीक है, एबीजी की बात करते हैं, तो यहाँ पर अगर आप देखते हैं तो देखिए आर्टरी यहाँ पर एक बार ये लूप में, ठीक है, लूप की बात करते हैं। देखिए ग्राफ्ट जो है दो तरीके से भी जोड़ सकता है कि एक तो सिंपल इस तरीके से हो जैसे कि हमारा फिस्टुला होता है तो वहाँ पे एक ही पॉइंट पे जुड़ेगा। यहाँ पर क्या हो रहा है, ग्राफ्ट में दो जगह से, एक तो ये वेन से जुड़ गया और एक ये आर्टरी से जुड़ गया। तो यहाँ पर अगर आप इस पिक्चर को देखें तो आप वीनस एनास्टोमोसिस और आर्टीरियल एनास्टोमोसिस, तो टोटल मिला के ग्राफ्ट में कितने पॉइंट हो गए एनास्टोमोसिस के, दो। तो ग्राफ्ट का जो आंसर होगा वो दो और फिस्टुला का आंसर होगा वन। ये मैं बार बार इसलिए लेकर आ रही हूँ क्योंकि ये क्वेश्चन आता है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार आया है इसलिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in determining the prog sorry in determining prog prognosis for a patient with C K D, progression of the disease is predicted in most cases by. देखिए कई बार हमें पता चलता है कि सीकेडी कोई पेशेंट को मतलब क्रोनिक रीनल फेलियर हो गया है, क्रोनिक किडनी डिजीज़ हो गई है, लेकिन मोस्टली हम किससे पता लगाते हैं कि भाई हाँ ये क्रोनिक किडनी डिजीज़ हो चुकी है इसको, तो क्या सबसे अच्छा मेथड होता है, इलेक्ट्रोलाइट बैलेंस से लगा लेंगे या फिर H B A I S level से लगाएंगे। सबसे अच्छा मेथड होता है प्रोटीन, प्रोटीन का, क्योंकि नॉर्मली जो यूरिन होता है उसमें प्रोटीन नहीं आती है, लेकिन अगर यूरिन में प्रोटीन आने लगे तो ये क्या इंडिकेट करती है कि किडनी की प्रॉब्लम पेशेंट को शुरू हो गई है। तो सबसे बेस्ट मेथड है the degree of protein urea, मतलब यूरिन में प्रोटीन आना, कितनी प्रोटीन आ रही है इससे हम पता लगा सकते हैं। नेक्स्ट है which type of diet doctor prefer for C K D non dialysis patient. यहाँ पर वो डाइट पूछी जा रही है ऐसे पेशेंटों की जो कि क्रोनिक किडनी पेशेंट तो हैं लेकिन वो पेशेंट Dialysis पे बिल्कुल भी नहीं है। तो ऐसे पेशेंट जो कि क्रोनिक किडनी, जिनको किडनी की डिजीज़ है लेकिन Dialysis पे नहीं है, उनको कौन सी डाइट डॉक्टर प्रेफर करते हैं, तो उनको बोला जाता है हाई कार्बोहाइड्रेट डाइट। उनको प्रोटीन डाइट को थोड़ा रिस्ट्रिक्ट किया जाता है, फैट डाइट को, पोटेशियम डाइट को भी रिस्ट्रिक्ट किया जाता है, क्योंकि प्रोटीन खाएंगे तो किडनी को बहुत ज़्यादा वर्क करना पड़ेगा, ज़्यादा यूरिया क्रेटिनिन बनता है, इसलिए इसको फैट जो है और पोटेशियम दोनों ही हार्ट पे लोड डालते हैं, तो इसको भी ब्लॉक किया जाता है। सबसे ज़्यादा जो प्रेफर की जाती है non sorry C K D non dialysis patient के लिए वो है हाई कार्बोहाइड्रेट कार्बोहाइड्रेट डाइट, तो इसका आंसर होगा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following fungal infection is commonly associated with the contaminated air and ventilation system failure in hospital acquired infectious. देखिए जो आ, सबसे ज़्यादा ये पूछा जा रहा है कि कौन सा फंगल इन्फेक्शन है जो कि एयर से और वेंटिलेशन सिस्टम फेलियर होने पे हो सकता है, किससे हो सकता है, तो वो क्या है, एस्परगिलोसिस।
एस्परगिलोसिस के थ्रू होने वाला infection most probably ventilation system failure होने पे और अगर एयर कंटामिनेटेड होगी तो ये हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the appropriate flow and water temperature for hand washing. अगर हम हैंड वॉश करने जा रहे हैं, ठीक है, तो क्या पानी का कौन सा फ्लो होना चाहिए, क्या टेम्परेचर होना चाहिए? तो देखिए इसका जो आंसर होगा वो होगा मीडियम फ्लो पे हमें हैंड वॉश करने चाहिए। साथ के साथ पानी ना तो ज़्यादा गर्म होना चाहिए ना ज़्यादा ठंडा होना चाहिए, मीन्स वार्म वाटर होना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है विच ऑफ द फॉलोइंग, तो इसका आंसर, इस वाले का आंसर होगा डी और इसका आंसर होगा बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following infection should be used in hand washing with soap and water. कौन सा इन्फेक्शन के लिए हम जो है अपने हाथ को साबुन से या वाटर से वॉश करते हैं, ठीक है, तो वो है क्लोस्ट्रीडियम डिफिसिल, इसको सी डिफिसिल के नाम से भी जानते हैं और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आखिर ऐसा होता क्या है, तो इसी के लिए हमें साबुन या पानी से हैंड वॉश करने होते हैं, मेनली साबुन से। होता क्या है कि ये जो बैक्टीरिया है ये क्या करता है, ये हमारी कोलन को डिफेक्ट देता है, जिसकी वजह से अगर ये हमने बिना हाथ धोए खाना खाते हैं तो मैनी टाइम्स ये बैक्टीरिया हमारे इंटेस्टाइन में जाके पेशेंट को डायरिया वगैरह कर सकता है और भी प्रॉब्लम ये क्रिएट करेगा, मीन्स पेट से रिलेटेड प्रॉब्लम, डाइजेशन में प्रॉब्लम होगी, ऐसी प्रॉब्लम्स ये क्रिएट कर सकता है। तो इसीलिए हैंड वॉश को, मतलब जब हैंड वॉशिंग होती है तो उसको हम साबुन वगैरह से प्रेफर करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है we can produce concentrated dilute urine, concentrated and dilute urine, this is facilitated by the special mechanism, identify the mechanism. देखिए डाइल्यूट यूरिन कैसे पास हो रहा है, कंसनट्रेटेड यूरिन कैसे पास हो रहा है, तो इसका मैं सिंपली आंसर देती हूँ। ये है इसका मेथड, काउंटर करंट मैकेनिज्म होता है हेनले लूप और बासा रेक्टा में, जो कि क्या करता है, कंसनट्रेट यूरिन बनाता है, ठीक है। तो इसके लिए जो आंसर होगा this is facilitated by the special mechanism identify. तो ये जो आंसर है कि we can produce concentrated dilute dilute urine, तो ये किस पे डिपेंड करता है, काउंटर करंट मैकेनिज्म पे, जो कि कहाँ होता है, हेनले लूप और बासा रेक्टा में। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, देखिए यहाँ पे मैं मैच करना, match of the following, gout, glycosuria, renal calculi, glomerular nephritis. इसका मैंने अभी देखा था, मैं इसका मैच करवाने वाला भूल गई हूँ, तो मैं आपको ऐसे ही बता देती हूँ क्या रहता है। अगर हम गट की बात करते हैं कि गट क्या होता है, तो जब एक्यूमुलेशन हो जाता है कहाँ पे, यूरिक एसिड का, सॉरी एक्यूमुलेशन हो यूरिक एसिड का कहाँ पे, जॉइंट्स में, इसको क्या बोलते हैं, गट। ग्लाइकोसूरिया का मीन्स सभी को पता होगा, presence of glucose in urine. फिर आता है रीनल कैलकुलाई, तो रीनल कैलकुलाई की मतलब हो गया mass crystallize salt within the kidney, ठीक है, सी। इसके बाद हो गया glomerular nephritis, inflammation of glomeruli, ये क्या कहलाता है, ग्लोमेरुलर नेफ्राइटिस।
नेक्स्ट क्वेश्चन आता है which of the following facilitate water reabsorption, कौन सा जो है फैसिलेट करता है वाटर रीएब्जॉर्प्शन को, तो ये इसका आंसर क्या होगा, एल्डोस्टेरोन। नीचे मैंने यहाँ पर ये भी लिख रखा है कि एडीएच प्रिवेंट करता है कंजर्वेशन ऑफ एंजियोटेंसिनोजन को इन ब्लड टू एंटियो एंजियोटेंसिन। दूसरा रेनिन का काम होता है वासोडाइलेशन का, एएनएफ का काम होता है एनहांस सोडियम रीएब्जॉर्प्शन। तो मैंने अलग अलग भी नीचे यहाँ पर दे रखा है। नेक्स्ट आता है in which place of nephron filtrate filtration of blood takes place, nephron की किस पार्ट में फिल्ट्रेशन होता है, तो इसका आंसर क्या होगा, मेल्पीजियन बॉडी। अगर आप इस डायग्राम को देखेंगे जो नीचे दिया गया है तो आपको पता चलेगा कि हमारी किडनी, हमारा जो नेफ्रॉन है उसका जो कप जैसा स्ट्रक्चर होता है, जिसे हम क्या बोलते हैं इस कप स्ट्रक्चर को, बोमेन कैप्सूल। तो इस कप जैसे स्ट्रक्चर में एक आर्टरी जो है ब्लड लेकर आती है, जिसे हम क्या बोलते हैं, एफरेंट आर्टियोल, ठीक है। और इसके बाद क्या होता है, एक आर्टरी ब्लड लेकर आती है, फिर यहाँ पर क्या होता था, ब्लड कैपिलरीज का गुच्छा बन जाता है, इसको हम क्या बोलते हैं, ग्लोमेरुलस। तो ये जो ब्लड कैपिलरीज का गुच्छा बनता है और ये जो कैप्सूल है, इसको हम क्या बोलते हैं, कलेक्टिवली मेल्पीजियन कार्पसल्स या मेल्पीजियन बॉडी। तो जो फिल्ट्रेशन का जो प्रोसेस होता है इसी हिस्से में होता है। तो इसका जो आंसर होगा वो क्या रहेगा, सी। 19 का आंसर क्या होगा, सी, मेल्पीजियन बॉडी। जो फिल्ट्रेशन होता है नेफ्रॉन में ब्लड का, वो कहाँ होता है, मेल्पीजियन बॉडी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following solution use for CAPD, कौन सा सॉल्यूशन सीएपीडी के लिए यूज़ होता है, तो वो आएगा all of the all of these, क्योंकि आ, इसमें ग्लूकोज बेस्ड सॉल्यूशन भी यूज़ होता है, एमिनो बेस्ड सॉल्यूशन भी यूज़ होता है और इकोडेक्स्ट्रिन भी यूज़ होता है। तो ये सारे के सारे यूज़ होते हैं, तो इसलिए इसका आंसर जो क्या होगा, ऑल ऑफ दीज. तो ये था आज का वीडियो। अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.